Hi there, how are you? I wish you all a happy Christmas. In this video, we are going to learn the meaning of zoned out. Zoned out. Okay. Zoned out मतलब क्या है? ख्यालों में खोना मतलब कंसंट्रेशन से नहीं सुनने को, दूसरा जगह में सोचने को, इसको कहते हैं जोन्ड आउट जैसे कि अभी मैथ्स क्लास हो रहा है आपका। आप लोग कुछ दूसरा चीज़ सोचते रहते हो, जैसे कि इस क्लास के बाद क्या करेंगे, मम्मी क्या खाना बनाई होगी, लंच में क्या है, ये सब सोचते रहते हैं हम लोग। इसको कहते हैं जोन्ड आउट समझ आया? मैं दो एग्जाम्पल्स बताऊँगी, आप एक एग्ज़ाम्पल खुद से बना के कमेंट सेक्शन में डाल दो okay so first example I just zoned out for a moment I just zoned out for a moment मतलब मैं एक पलक के लिए दूसरा कुछ सोच रहा था, ऐसे बोलने को I just zoned out for a moment कहते हैं okay she keeps zoning out in the maths class मतलब वो लड़की हमेशा मैथ्स क्लास के टाइम में कॉन्सेंट्रेटेड नहीं रहती है, दूसरा कुछ सोचती रहती है बोल के उसका मतलब है ओके?